नमस्कार दोस्तों, Self Made Tutorial में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं आज का लेक्चर सीरीज जिसमें मैं लेकर आई हूँ इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारण। आज का टॉपिक है इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारण कौन-कौन से हैं। Causes of industrial revolution in England. ये टॉपिक यूरोपीय इतिहास से रिलेटेड है। विशेष रूप से एल एन एम यू यूनिवर्सिटी के B A part one honours के पेपर टू से ये टॉपिक रिलेटेड है। एल एन एम यूनिवर्सिटी के B A part two history honours के पेपर टू जो है the rise of modern west fifteen century to eighteen century से ये टॉपिक लिया गया है। तो जो B A part two sorry B A part one history honours के विद्यार्थी हैं वो इसको देखे, पढ़े और समझे। तो हम बात करेंगे यहाँ औद्योगिक क्रांति के बारे में। औद्योगिक क्रांति है क्या? तो सबसे पहले यदि इस शब्द को मैं आपके साथ सामने बोल रही हूँ या कह रही हूँ तो आपके मन में ये आ रहा होगा कि औद्योगिक क्रांति यानी कुछ क्रांति हुई होगी, कोई खून खराबा हुआ होगा, कोई लड़ाई झगड़ा हुई होगी, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। औद्योगिक क्रांति का मतलब उद्योग क्षेत्र, उद्योग, व्यापार, व्यवसाय, ये तो आप समझते होंगे। तो उद्योग के क्षेत्र में प्रगति, नए नए उद्योग धंधों की स्थापना, नए नए कल कारखानों की स्थापना, नई नई चीज़ों का आविष्कार, इसी को कहा गया क्रांति। अचानक से इन क्षेत्रों में क्रांति हुई और उत्पाद बढ़ गया। तो यहाँ सबसे पहले मैं क्रांति के कारणों पर डिस्कशन करूँ उसके पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि औद्योगिक क्रांति होता क्या है और ये सबसे पहले इंग्लैंड में ही क्यों हुआ। तो औद्योगिक क्रांति एक ऐसी क्रांति है, ऐसी क्रांति थी जिसमें बिना युद्ध एवं खून खराबी के इंग्लैंड के साथ साथ पूरे विश्व विका में विकास हुआ। वास्तव में इस क्रांति के जनक आविष्कारक एवं इंजीनियर थे। इस क्रांति के जनक यानी फादर ऑफ दिस रिवॉल्यूशन आविष्कारक एंड इंजीनियर थे। ये राजनीतिज्ञ और राजनीतिक संस्थाओं का इसमें कोई हाथ नहीं था। इस क्रांति का श्री गणेश वैज्ञानिक आविष्कारों के फलस्वरूप हुआ। वैज्ञानिक आविष्कार के साथ साथ कल कारखानों का विकास हुआ और उत्पादन में वृद्धि हुई। उत्पादन के कारण बाजारों की खोज हुई। आप बात समझ रहे हैं, जब नए नए कल कारखाने स्थापित किए गए तो यानी कि प्रोडक्ट जो है, प्रोडक्ट में वृद्धि हो गई। यानी ज़्यादा जो व्यक्ति सौ व्यक्ति मिल के जो काम करते थे उसे एक मशीन आसानी से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा माल तैयार करती थी। तो इससे क्या हुआ, औद्योगिक क्रांति हुई।
और इसके लिए जब ज़्यादा से ज़्यादा माल तैयार किए जाने लगे तो उन्हें बाज़ार की आवश्यकता हुई। और बाज़ार की आवश्यकता हुई तो बाज़ार की खोज की जाने लगी। फिर उद्योग धंधे वाले इलाकों की आबादी बढ़ी और जहाँ जहाँ उद्योग धंधे स्थापित हुए वहाँ जनसंख्या स्वतः बढ़ी। क्योंकि आज भी आप देखते हैं गाँव से लोग निकलकर शहरों में जाते हैं क्योंकि वहाँ उन्हें नौकरी मिलती है। बड़े बड़े फैक्ट्री कल कारखानों में काम करते हैं। तो वहीं उस समय इसकी शुरुआत हुई। श्रमिकों की संख्या बढ़ी। श्रमिकों की सुख सुविधा के प्रश्न ने नई राजनीतिक विचारधारा को जन्म दिया, जिसे समाजवाद का नाम दिया जाता है। मानवीय श्रम के स्थान पर यंत्रों का व्यवहार प्रारंभ हुआ। यंत्रों के अनुसार मानवीय श्रम की श्रम की गतिविधि नियंत्रित होने लगी। इसीलिए इतिहास में इसे औद्योगिक क्रांति का नाम दिया गया। यानी जो मानवीय श्रम मानवीय श्रम मतलब जो मनुष्य मिलके जो मेहनत करते थे, श्रम करते थे, वो अब मशीन करने लगे। ये बात समझ गए आप? चलिए, औद्योगिक क्रांति के कारण, औद्योगिक क्रांति के कारण कौन कौन से थे, या ये भी आप लिख सकते हैं कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारण क्या थे, या औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में ही क्यों हुई, विश्व के किसी अन्य देशों में क्यों नहीं हुई। तो इसके कुछ महत्वपूर्ण कारण हैं, उस पर हम आगे विचार करेंगे। जैसे वैज्ञानिक कारण, औद्योगिक क्रांति का आधार वैज्ञानिक खोज था। इंग्लैंड में वैज्ञानिक खोज की परंपरा फ्रांसिस बेकन के समय से प्रारंभ प्रारंभ हो चुकी थी। रॉयल सोसाइटी की स्थापना चार्ल्स द्वितीय के समय में हो चुका था। इस संस्था को राजकीय संरक्षण प्राप्त था। इस संस्था के अधीन काम कर कई वैज्ञानिकों ने ख्याति प्राप्त की। Joseph Priestley, William Cavendish, Humphry Davy अपने युग के महान वैज्ञानिक हुए। वैज्ञानिक उन्नति के फलस्वरूप ही इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति हुई। यानी बहुत सारे वैज्ञानिक जो थे, साइंटिस्ट जो थे, तो उन्होंने बहुत सारे ऐसे वैज्ञानिक खोजें की, जैसे हम्फ्री डेवी जो था वो एक लैंप का खोज किया, जेम्स वाट वाष्प इंजन का खोज किया। इस तरह से बहुत सारे ऐसे आविष्कार किए गए जिससे उद्योग धंधों को और कल कारखानों को बढ़ावा मिला। इंग्लैंड की जलवायु एवं स्थिति। अब प्रश्न जब ये बनता है कि इंग्लैंड में ही औद्योगिक क्रांति क्यों हुई, तो इसका महत्वपूर्ण सबसे कारण ये था कि इंग्लैंड की जलवायु और स्थिति। इंग्लैंड की जलवायु जो थी वैज्ञानिक परिवर्तन में बहुत सहयोगी थी। इंग्लैंड एक द्वीप के समान था, आइलैंड था, और चारों ओर समुद्र से घिरा रहने के कारण बाहर के दुश्मन उस पर सुविधा से आक्रमण नहीं कर सकते थे। सबसे बड़ी बात ये भी थी कि इंग्लैंड कभी गुलाम हुआ नहीं, क्योंकि वो चारों तरफ समुद्र से घिरा है और कोई भी बाहरी उस पर आक्रमण नहीं कर सकता।
और बंदरगाहों के लिए उपयुक्त है। बंदरगाहों के कारण किसी भी स्थान से सुविधा के साथ माल ढोया जा सकता है। बंदरगाह मतलब सी पोर्ट, यानी किसी भी अपने समुद्र के रास्ते से वो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और सी पोर्ट के माध्यम से वो अपना व्यापार व्यवसाय करते थे। देश के अंदर सड़क, नहर और नदियाँ यातायात के दृष्टिकोण से बहुत उपयोगी थे। अतः इंग्लैंड की भौगोलिक स्थिति औद्योगिक विकास में सहायक सिद्ध हुई। तीसरा महत्वपूर्ण कारण था कोयला और लोहा लोहा की अधिकता। औद्योगिक विकास के लिए कोयला और लोहा प्राण की के समान महत्वपूर्ण था। प्राण जैसे कहते हैं ना कि पूरा शरीर है, पूरे शरीर में एक प्राण होता है जो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। यदि पूरे शरीर से प्राण निकल जाए तो शरीर का कोई महत्व नहीं रह जाता। उसी तरह से इंग्लैंड में औद्योगिक विकास हुआ तो औद्योगिक विकास के लिए जिसमें कुछ आविष्कार होता है, कल कारखाने स्थापित होते हैं, तो वो कोयला और लोहा के बिना संभव नहीं है। और सौभाग्य की बात है कि इंग्लैंड में कोयले और लोहे की खानों की अधिकता थी और ये खाने बंदरगाहों के निकट थी, अतः इंग्लैंड में कल कारखानों को प्रारंभ में कोई विशेष कठिनाई नहीं हुई। पूंजी की वृद्धि। इंग्लैंड के पास पर्याप्त पूंजी थी क्योंकि इंग्लैंड शुरू से ही एक व्यापारियों का देश रहा है। वह अपने आसपास के जितने भी देश थे उन्होंने वहाँ अपने उपनिवेश स्थापित किए और इस तरह से उनकी पूंजी जो है दिन प्रतिदिन बढ़ती गई। जैसे भारत को ही ले लें, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बंगाल में बक्सर युद्ध के बाद अंग्रेज़ों ने अपना अधिकार कर लिया भारत पे और भारतवर्ष में बंगाल प्रांत से जो सबसे समृद्ध भाग था वो व्यापार करने लगे और अंग्रेजी और यहाँ के व्यापार से अंग्रेज माला माल हो गए क्योंकि वो कच्चे माल यहाँ से प्राप्त करते और इंग्लैंड से तैयार माल आकर यहाँ पर बेचते। तो इस तरह से उन्हें आसानी से एक अपना उपनिवेश मिल गया और साथ ही एक बाजार भी मिल गया। उनकी पूंजी बैंकों में जमा रहती थी। विदेशी कंपनियों को बैंकों से पूंजी उधार मिल जाती थी। औद्योगिक आंदोलन के बाद पूंजी का विकास इंग्लैंड में तेजी से हो रहा था। इंग्लैंड आर्थिक विकास के कार्यक्रम पर यूरोप के अन्य देशों की तरह कोई प्रतिबंध नहीं था। अतिरिक्त पूंजी के बल पर कृषि क्रांति इंग्लैंड में हो चुकी थी। अब यहाँ औद्योगिक क्रांति तो हो ही रही थी, साथ में ये कृषि में भी नए नए प्रयोग कर रहे थे क्योंकि इन्हें पैसे की कोई कमी नहीं थी। कृषि में नए नए यंत्रों के आविष्कार किए जा रहे थे और नए उद्योग धंधे विकसित किए जा रहे थे। इस तरह से और इसमें पूंजी उनके इन कामों में काफ़ी सहायक सिद्ध हो रही थी।
कुशल एवं अकुशल मजदूरों की प्रधानता। राजनीतिक दृष्टिकोण से इंग्लैंड एक सुरक्षित देश था। यूरोप के अन्य देशों में धार्मिक अत्याचार से त्रस्त व्यक्ति भागकर इंग्लैंड में ही शरण पाते थे। फ्रांस से भागकर बहुत सारे कुशल मजदूर इंग्लैंड में बस गए। ऐसे मजदूर व्यापार और उद्योग धंधों में संचालन में इंग्लैंड वालों की सहायता करने के लिए तैयार थे। कुशल मजदूरों ने इंग्लैंड में अकुशल मजदूरों को प्रशिक्षित कर उन्हें प्रत्येक प्रकार के कल कारखानों को चलाने के लायक मजदूर बना दिया। अतः औद्योगिक क्रांति को सफल बनाने में विदेश से आए हुए कुशल एवं अकुशल मजदूरों का बड़ा हाथ था। तो इस तरह से भी है कि इंग्लैंड शुरू से ही व्यापारियों का देश रहा है और बहुत सारे यदि बाहर के अन्य देशों में यदि कोई प्रताड़ित होता तो वो भाग कर आके इंग्लैंड में बस जाते और वो किसी तरह के उनमें स्किल होता, वो ट्रेंड रहते तो यहाँ पर अपने वो स्किल और ट्रेंड का प्रयोग करते थे। तो इससे यह उद्योग धंधों में काफ़ी इंग्लैंड सफल हुआ। मुक्त व्यापार की नीति। व्यापारिक क्षेत्र में इंग्लैंड मुक्त व्यापार की नीति का समर्थन करता था। इटली, जर्मनी, फ्रांस में व्यापार पर इतने तरह के प्रतिबंध लगे हुए थे। यानी कि इंग्लैंड के जो सरकार थी, या ये कहे राज, राजतंत्र हो या प्रजातंत्र हो या पार्लियामेंट के शासन हो, वो व्यापारियों पर किसी तरह के विशेष नियंत्रण नहीं रखती थी। वो व्यापार करने की उन्हें खुली छूट थी, वो मुक्त व्यापार करते थे। जबकि अन्य देश जो थे अपने व्यापारियों पर अनेक तरह के नियंत्रण प्रतिबंध लगाए हुए थे, जिसके कारण वो प्रगति नहीं कर पा रहे थे और इंग्लैंड सारे प्रतिबंधों को नष्ट कर चुका था और जिससे यहाँ उद्योग धंधों का को बढ़ावा मिल रहा था। अब हम देखते हैं बाजार की अधिकता। 1760 ईस्वी के बाद ब्रिटेन का साम्राज्यवादी विकास तेजी से होने लगा। यानी बाजार की अधिकता 1760 के बाद ब्रिटेन का साम्राज्यवादी विकास तेजी से होने लगा। उपनिवेशों में अंग्रेजी माल की खपत बढ़ गई। उपनिवेशों से कल कारखानों को चलाने के लिए इंग्लैंड को कच्चा माल प्राप्त हो जाता था। यानी कि उस समय इंग्लैंड ऐसा देश था जो बहुत सारे देशों में अपने उपनिवेश स्थापित किए थे, यानी कि उन्होंने व्यापार व्यवसाय में इन्वेस्ट किया था, जिससे उन्हें बाजार की कोई कमी नहीं थी। वो उद्योग धंधों के कारण वहाँ अधिक से अधिक प्रोडक्ट तैयार होता और वो प्रोडक्ट को बाहर के देशों में जाकर बेचते, इसीलिए उन्हें बाजार की कोई कमी नहीं थी। राजनीतिक सुरक्षा। इंग्लैंड में राजनीतिक सुरक्षा थी। हैनोवर युग में व्यक्ति विशेष की स्वतंत्रता सुरक्षित हो गई थी। व्यक्ति के धन अर्जित करने में कोई बाधा नहीं उत्पन्न की जाती थी। धार्मिक प्रतिबंध का बंधन ढीला कर दिया गया था। राजकीय और नगर पालिका से संबद्ध कानून व्यापार और उद्योग धंधों के विकास में बाधक थे। इसके अतिरिक्त इंग्लैंड की शासन प्रणाली सुदृढ़ थी। बाहरी आक्रमण की कोई आशंका नहीं थी। ऐसी अवस्था में लोग निर्भय होकर अतिरिक्त पूंजी का व्यवहार उद्योग धंधों में करने लगे।
यानी कि ये कहें कि राजनीतिक सुरक्षा प्रदान था उद्योग धंधों को। जनसंख्या में वृद्धि। जनसंख्या में वृद्धि के फलस्वरूप भी औद्योगिक क्रांति को बल मिला। औषधि विज्ञान में उन्नति होने के फलस्वरूप निम्न विज्ञान यानी मेडिकल साइंस में प्रोग्रेस हुआ, जिसके फलस्वरूप निम्न एवं मध्यम वर्गीय परिवार में मृत्यु दर घट गई। और जनसंख्या वृद्धि के कारण ब्रिटिश अर्थव्यवस्था को संतुलन संतुलित होने का अवसर मिल गया। सर्वप्रथम कल कारखानों को चलाने के लिए मजदूर पर्याप्त संख्या में मिलने लगे। घर में बाजार की कमी नहीं रही और शहरों की आबादी बढ़ गई। बड़े पैमाने पर देश के अंदर और बाहर बाजारों का विस्तार हो जाने से औद्योगिक विकास का काम सरल हो गया। तो इस तरह से जनसंख्या में वृद्धि भी औद्योगिक विकास में, इंग्लैंड के औद्योगिक विकास में सहायक सिद्ध हुई। ये आपको पता है कि जनसंख्या में वृद्धि कैसे हुई, क्योंकि पहले मृत्यु दर, जन्म दर उतना ही थी, लेकिन क्या था कि मृत्यु दर अत्यधिक थी क्योंकि मेडिसिन की कमी थी। लेकिन अब मेडिसिन साइंस, मेडिकल साइंस में बहुत सारे आविष्कार किए गए, नई नई दवाओं की खोज हुई, जिसके कारण मृत्यु दर कम हो गई। अब मृत्यु दर कम हो गई यानी जन्म दर स्वतः बढ़ गया। साझेदार कंपनियों की स्थापना, नेक्स्ट कारण था साझेदार कंपनियों की स्थापना। इंग्लैंड में साझेदारी की कंपनियां खोली गई। बैंक प्रथा का भी विकास हुआ। बैंकों के जरिए कंपनियों को नियंत्रित किया जाने लगा। साझेदारी की कंपनी खुल जाने से सारे पैसे डूबने के भय कम हो गए और किसी साझेदार का हिस्सा गुम नहीं हो सकता था। इस प्रकार की कंपनियों की स्थापना से एक ओर यदि पूंजी सुरक्षित हो गई तो दूसरी ओर लाभ का अंश भी बढ़ गया। बड़े पैमाने पर उत्पादन का अनुभव। व्यवसायवाद का विकास इंग्लैंड में पहले ही हो चुका था। विदेश के साथ व्यापारिक कारोबार पहले ही कायम हो चुका था, अतः बड़े पैमाने पर उत्पादन का अनुभव इंग्लैंड के निवासियों को पहले ही था। यानी कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ, इंग्लैंड एक व्यापारी देश रहा है, वो हमेशा से व्यापार करता रहा, व्यवसाय करता रहा। तो इसीलिए बड़े-बड़े देशों के साथ व्यापार व्यवसाय करना वो अच्छी तरह से जानते थे और इस अनुभव से इंग्लैंड के निवासी अच्छी तरह परिचित थे। इसलिए जब यंत्र के सहारे उत्पादन का काम प्रारंभ हुआ तब इसमें उन्हें कोई विशेष कठिनाइयाँ नहीं हुई। और दूसरी ओर इंग्लैंड में व्यापार की प्रधान सामग्री तैयार की जाती थी, जिसकी खपत विश्व स्तर पर होती थी। इस प्रकार की सुविधा यूरोप के अन्य देशों को प्राप्त नहीं थी। व्यापार का घनफल, नेक्स्ट कारण है व्यापार का घनफल, यानी किस तरह से व्यापार फैला हुआ था।
आबादी के अनुपात में इंग्लैंड का व्यापारिक घनफल अधिक था। यूरोप के प्रमुख राष्ट्र घरेलू समस्याओं में उलझे हुए थे। स्वतंत्र रूप से इंग्लैंड को अपने वैश्विक विस्तार करने का मौका मिल गया। औपनिवेशिक विस्तार के साथ व्यापार का घनफल बढ़ा और श्रम संबंधी बचत के लिए यंत्रों का आविष्कार करना अनिवार्य हो गया। आवश्यकता अनुसार व्यापारिक कारोबारियों को, व्यापारिक कारोबार को बढ़ाने के लिए इंग्लैंड में उद्योग धंधों का विकास हुआ। नेक्स्ट कारण है शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना। शक्तिशाली राजतंत्र यानी मोनार्की सिस्टम की स्थापना हुई, वो कोई डिसीजन ले सके। चौदह सौ पचासी ईस्वी में ही शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना इंग्लैंड में हो चुकी थी। यहाँ आप पढ़ रहे हैं इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारण। तो इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारण अभी तक आपने जो पढ़ा उनमें एक महत्वपूर्ण कारण ये भी था कि एक शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना, यानी कि चौदह सौ पचासी ईस्वी के पहले इंग्लैंड में सामंतवादी व्यवस्था था। इंग्लैंड छोटे-छोटे सामंती व्यवस्था में बटी हुई थी, यानी कि एक व्यक्ति का हस्तक्षेप पूरे इंग्लैंड में नहीं था। लेकिन चौदह सौ पचासी ईस्वी के बाद इंग्लैंड में शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना हुई, यानी सबसे पहले ट्यूडर, स्टुअर्ट वंश, उसके बाद से हैनोवर वंश। और ये राजतंत्र जो थे, राष्ट्र के विकास की ओर राजाओं का ध्यान हमेशा लगा रहता था। राजतंत्र में ही होता कि राष्ट्र के विकास का दायित्व किसके ऊपर होता है, राजाओं के ऊपर होता है। राजनीतिक स्थिरता और सफल वैदेशिक नीति के फलस्वरूप इंग्लैंड में राजनीतिक स्थिरता आ गई थी। विश्वासपूर्वक कोई भी उद्योगपति पूंजी को किसी काम में लगा सकता था। इस प्रकार की राजनीतिक स्थिरता और राजाओं की कृपा अन्य देशों में नागरिकों को प्राप्त नहीं थी। नेक्स्ट कारण हम देखते हैं इंग्लैंड की नेक्स्ट एंड लास्ट कारण क्या था। इंग्लैंड की सुविधाजनक स्थिति। अभी तक तो आपने जो भी देखा औद्योगिक क्रांति के कारण के जो बिंदु थे, उन्होंने उन, उसे आपने देखा तो उनमें एक सबसे महत्वपूर्ण कारण ये भी था इंग्लैंड की सुविधाजनक स्थिति। व्यापार और साम्राज्य के विकास के क्षेत्र में इंग्लैंड के प्रतिद्वंदी राष्ट्र फ्रांस, पोलैंड, स्पेन, जर्मनी और रूस थे। इन राष्ट्रों में फ्रांस की स्थिति औद्योगिक क्रांति के पहले बहुत अच्छी थी। ऐसा नहीं है कि इंग्लैंड एक व्यापारी देश था, यूरोप के अन्य कंट्री व्यापार नहीं करते थे, करते थे। उनमें फ्रांस की स्थिति पहले अच्छी थी, लेकिन फ्रांस व्यापार में इंग्लैंड से आगे बढ़ा, आगे था। वहाँ यातायात के साधन एवं बैंक प्रथा का विकास हो चुका था, परंतु फ्रांस के शासक और सरदार औद्योगिक विकास के प्रति उदासीन थे। यानी कि वहाँ व्यापार अच्छा था, वो लोग आगे थे, लेकिन जब एक नया, नई क्रांति आई, एक नया ट्रेडिशन चला, यानी कि जब नए नए आविष्कार हुए, नए नए वैज्ञानिक खोजें हुई, तो उसके प्रति फ्रांस की सरकार जो है उदासीन रही। उन्होंने अपने यहाँ के उद्योगों के विकास के प्रति कुछ अपने उत्साह नहीं दिखाए। औद्योगिक वस्तुओं की बिक्री पर देश के अंदर भी प्रतिबंध लगा हुआ था। गिल्ड प्रथा एवं एकाधिपत्य की बिक्री के कारण फ्रांस में उद्योग धंधों का विकास रुक गया। दूसरी ओर प्रतिबंध नहीं रहने के कारण इंग्लैंड के औद्योगिक विकास के क्षेत्र में आगे बढ़ गया था। राजनीतिक संघर्ष और पूंजी के अभाव के कारण हॉलैंड का व्यापार मंद पड़ गया। अब ये जो ये जो कारण था, जैसे कि इंग्लैंड के साथ, फ्रांस के साथ, तो फ्रांस सिर्फ फ्रांस ही उदासीन नहीं था, हॉलैंड भी था, यूरोपीय कंट्री हॉलैंड। हॉलैंड का व्यापार मंद पड़ गया। जर्मनी के पास भी पूंजी का अभाव था। चुंगी व्यवस्था तथा सैनिक प्रवृत्ति के कारण औद्योगिक विकास की ओर जर्मनी का ध्यान आकृष्ट नहीं हो पाया था। रूस में दास प्रथा तथा जार की जार जार आप समझते होंगे, जार क्या, रूस के राजा को जार कहा जाता था। तो रूस में दास प्रथा अधिक थी और वहाँ का राजा यानी जार जो था वो बहुत ही क्रूर था। वो उद्योग धंधों को बढ़ावा देने में किसी तरह का विश्वास नहीं करता था और इन कारणों से यूरोप के अन्य देशों के तुलना में इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति सबसे पहले हुई और सबसे इंग्लैंड व्यापारिक और व्यावसायिक रूप से बहुत आगे बढ़ा। इस प्रकार युग यूरोप के सभी प्रमुख राष्ट्रों में इंग्लैंड की स्थिति अधिक सुविधाजनक एवं अनुकूल थी। वहाँ वैज्ञानिकों द्वारा अनुसंधान कार्य प्रारंभ हुआ। इंग्लैंड के सिवा यूरोप के किसी देश में उतनी अत्यधिक वैज्ञानिक प्रगति नहीं हुई। इस प्रकार सर्वप्रथम इंग्लैंड में ही औद्योगिक क्रांति का श्री गणेश हुआ, जिससे पूरा विश्व प्रभावित हुआ, भारत भी उससे प्रभावित हुआ। और एक बात और बताऊं कि जो भी औद्योगिक क्रांति हुई, औद्योगिक क्रांति का मुख्य क्षेत्र क्या था? कोयला, लोहा और वस्त्र उद्योग। कोयला और लोहा और वस्त्र उद्योग के क्षेत्र में इंग्लैंड ने, या ये कहें कि विश्व के अन्य देशों ने भी काफ़ी प्रगति की और इनके उत्पादन में क्रांतिकारी वृद्धि हुई। ओके, तो ये था इंग्लैंड के में औद्योगिक क्रांति के कारण। आपने लगभग इसमें चौदह टॉपिक दिखाया गया है, छोटा छोटा टॉपिक है, आप इसको अच्छे से पढ़ें, अच्छे से समझे। अगर किसी तरह की परेशानी हो, आपको समझ में नहीं आ रही हो, तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमें लिख भेजें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं यूरोपीय इतिहास या इंग्लैंड के इतिहास या ये कहें the rise of modern west जो इतिहास है, इसके अंतर्गत जो भी टॉपिक आता है उसके बहुत सारे वीडियो लेकर मैं जल्द से जल्द आपके समक्ष उपस्थित होंगी। बस आप चैनल को फॉलो करते रहें और इस तरह से चैनल पर बने रहें। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।